हुए आप गूगल पे जाकर सर्च कीजिए Bhojpuri हीरो Samir Choidhary. अगर हम नहीं आए तो एक बाप के औलाद नहीं है हम। आप सर्च करके चेक आज के डेट में हर छोटका सिंगर तो खेसारी लाल बनना चाह रहा है।
गुरु वही है।
कौन कहता है कि हम भरत व्यास बनना चाह रहे हैं? भरत व्यास बनने के लिए माई के दूध पीना जरूरी है। आज के सिंगर सब उसे पी के आया है।
आपके सामने अगर वह कलाकार होता जिसकी बेटी को गाली दिया गया तो आप उनको क्या बोलिएगा?
अभी ओकरा हम कैमरा के सामने लंगटे दौड़ा के मारते जाते हैं और सब पब्लिक देख के ताली भी बजाता, लेकिन वो सीखा कहाँ से? आपसे सीखा। बताइए कि तुम खेसारी लाल को कहाँ दिल्ली में लिट्टी चोखा बेचते देखा? हम तो नहीं सुने हैं या देखे हैं। हाँ, लेकिन हम ये देखे हैं कि हमारे दादा मौसा चचा ये जरूर बोलते हैं कि वो स्टेज पे ठुमका जवान का नाम ले रहे हैं, कोची नाम है चमन चूतिए टाइप के।
आप जो मौका लगाता था। हम्म हम्म। आप इनको जान रहे हैं
जब से ये दोनों पैदा हुआ होगा तब से हम जान रहे हैं कि दो गो चूतिया पैदा हो गया था धरती पे, ठीक है, ओपनली बोल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आज के डेट में ये लोग रिपोर्टर बन गया।
नमस्कार, मैं Antoshkumar और आप देख रहे हैं Desibihar. Desibihar ने ठिका नहीं लिया है कि बिहार में क्या अश्लीलता चलता है, मगर जिस तरह से साउथ फिल्म, अभी देखिए साउथ की कन्नड़ भाषा की फिल्म है कंतारा, वह पूरा विश्व में अपना नाम कमा रही है। और दूसरी तरफ हमारा Bhojpuri, जिस बिहार से हम आते हैं, शर्म आता है बोलने पर, दो दो टके के कलाकार आ जाते हैं, इतना गंदा गंदा गाना गाते हैं, ठेठ भाषा में अगर बोले ना तो कान से जो है ना खून निकल जाता है। आप सभ्य समाज में ऐसे गानों को नहीं सुन सकते हैं। मगर अब हम बिहार की जनता को भी हम बोलेंगे कि आप लोग ऐसे दो टके के गानों को सुनते क्यों हैं? अगर वह गाना बजता है तो आप विरोध क्यों नहीं करते हैं? अभी देखिए यह मामला क्यों गरमाया है। मामला इसलिए गरमाया है कि साहब जो अपने आप को बड़का स्टार समझते हैं ना, उनकी बेटी को किसी ने गाली दे दिया। यह वही है, नहीं बोलता सूप दूसरे चलनी तो चलनी में अपने छिहत्तर छेद है। यह वही गायक है कि जो कि पूर्व में बहुत सारे अश्लील गाने गाए हैं। जब अपनी बेटी की बारी आ गई ना तो साहब आके रोना धोना चालू कर दिए हैं। अब इसी पे Samir Choidhary जी ने उनका पुतला दहन किया। आइए उन्हीं से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं आखिर क्या कारण है कि उनको आगे आना पड़ रहा है Bhojpuri सिनेमा को साफ करने के लिए, यानी Bhojpuri सिनेमा की गंद गंदगी जो कि दीमक बन गया है, जो कि Bhojpuri समाज को खा रहा है। मिलियंस व्यू के चक्कर में लोग इतने गंदे गंदे गाना गाते हैं ना, आप बैठ के अपने भाई बहन के बगल में वह गाना सुन नहीं सकते हैं। कहाँ गया वह Bhojpuri सिनेमा का सुनहरा दौर, जब लोग गाना सुनते थे तो लगता था कि हाँ Bhojpuri में एक संस्कार उभरता है। आज तो Bhojpuri नाम से लोग गाली देते हैं दूसरे स्टेट। अरे यार ये लोग क्या सिर्फ गंदा गंदा गाना बनाता है।
यही नहीं, अगर आप बॉम्बे में हैं तो आप खाली मुंह खोल के एक बार कह दीजिए कि हम बिहारी हैं, ओकर इज्जत आपको खुद मिलने लगेगा। वो सिर्फ Bhojpuri दो मिनट के गाना की वजह से, ना कि बिहारी। बिहारी इतने बड़े बड़े जगहों पे हैं, जो जगह पे आज लंदन में भी देखिए, नासा में हमारे बिहार के आदमी हैं।
तो बिहारी क्या है वो आपको पता चलेगा, और कुछ Bhojpuri सिंगर्स की वजह से पता चलेगा कि बिहार को बदनाम करने में मात्र एक ही आदमी का हाथ है, वो Bhojpuri gana गाने वाले कलाकार सबका। मात्र तीन मिनट का गाना है।
सही बात बोले, Bhojpuri gana गाने वाले कलाकार Bhojpuri सिनेमा फिल्मों के वजह से क्यों नहीं जाना जाता है? ऐसे अश्लील अश्लील गाने आप बोले Bhojpuri, आज जब अपनी बेटी पर बारी आई तो लोग आंसू बहा रहे हैं। इससे पहले भी तो भाई वो दूसरे की बेटियों पे गाना गाते थे, उस वक्त कहाँ थे वो?
जबकि ये सारा रायता फैलाया हुआ आपका ही है ना, तो आप किसी की बेटी के ऊपर गाना गा के राता राती आप जेल जाते हैं और ना स्टार बनते हैं, और ना ही राता राती वो जो बंदा पंकज जो है उसको तो सरेआम गोली मार देना चाहिए, क्योंकि उसने किसी की बेटी पे गाना गाया और बेटी भी उम्र में नहीं है, नाबालिग उम्र की है। तो हम उसका तो विरोध कर ही रहे हैं, लेकिन विरोध करने से अब क्या फ़ायदा जब चिड़िया चुग गई खेत। तो आपने जब पहले से अपना जो रायता फैलाइए दिया है, तो रायता पे अगर आप गिरिए गए तो उठावे से कोई फ़ायदे नहीं है आपको। तो हम यही कहेंगे khesari lal yadav जी हमारी बात को सुन रहे हैं तो आप Bhojpuri गंदा गाना जो गा रहे हैं, दो दो मिनट के पाँच दस मिलियन हो जाता है, कहते हैं कि हम ट्रेंडिंग में आ गए हैं, तो कृपया ट्रेंडिंग में Bhojpuri film को लेकर आइए, ताकि कोई देखे तो कहे अरे बिहार का एगो ऐसा फिल्म है जो साउथ लेवल पर टक्कर में लाया है, तो वो तुनी से नहीं होगा, क्योंकि नहीं होगा सर।
वो हो पाएगा सर, ये बताइए वो होगा?
पूछिए तो कि
आप तो ऐसा बोल रहे हैं कि जिसने बोलता आसमान छूने की बात कर रहे हैं, ऐसा हो पाएगा Bhojpuri सिनेमा से? लग रहा है इस स्थिति को देख के।
अगर अगर ये लोग चाह दें, अगर ये लोग चाह दें तो बहुत कुछ हो सकता है, क्योंकि जब नदिया का पार फिल्म आया था ना, तो Bhojpuri के इतने बड़े स्तर पे देखा जा रहा था कि उस समय कोई भी बॉलीवुड का फिल्म उतना आदमी चाह से पसंद नहीं कर रहा था, लेकिन नदिया का पार सुपर डुपर हिट हुआ, आज तक लोग देख रहे हैं। उसका एक गाना हर बड़े बड़े जगहों पे बजता है। कौन गाना? तो होली का गाना, गो जोगी जी धीरे धीरे।
जोगी जी धीरे धीरे।
तो आपका भो-, Bhojpuri का कौन ऐसा गाना है जो आई जी, आई, आई एस और डी एस पी के घर में बजता है? कोई Bhojpuri gana नहीं, सिर्फ नदिया का पार छोड़ा के। तो कृपया आप लोग अपने आप को ब-, पहले बदलिए और बिहार को आगे बढ़ाना है ना, तो दो मिनट के जो आप दस मिलियन के लिए गाना बनाते हैं, इस सबको पहले छोड़िए। चीनी चोर पानी मत कीजिए आप लोग। अरे देवी गीत गाइए, बढ़िया बढ़िया भरत शर्मा टाइप का गाना गाइए।
भरत शर्मा व्यास इतना अच्छा निर्गुण गाने वाले लोग, बताइए,
वो, वो इन लोगों की वजह से इंडस्ट्री छोड़ दिए हैं, इन लोगों की वजह से इंडस्ट्री छोड़े हैं।
पता नहीं है कि भरत शर्मा व्यास कहाँ गए हैं।
मैं बोल रहा हूँ, मैं Samir Choidhary ये बोल रहा हूँ कि Bhojpuri इंडस्ट्री आज छोड़ने के लिए मजबूर किया गया भरत शर्मा व्यास को, क्योंकि जब वो मार्केट में आए तो जब लोग जाने लगे कि Bhojpuri में इतना गंदा गंदा गायक भी आ गया है, तो हाथ जोड़ के संन्यास लेकर वो चल गए रेलवे में नौकरी करे, और नहीं तो वो उनकर गायक धो-, कोई धूलो है उनकर पैरवा के कोई नहीं है।
अच्छा समीर जी, आप अभी Bhojpuri में नए उभरते हुए कलाकार हैं, क्या आप बताइए, आप बताइए, आप, आपको मान लीजिए आप इस तरह से मुखर होके बोल रहे हैं, वर्चस्व Bhojpuri में फिलहाल हमको जहाँ तक लगता है, क्या आप अपने स्तर पे Bhojpuri को सुधारने का प्रयास करेंगे?
हाँ भैया, नया उभर रहे, हमारा काम नहीं मिलेगा हमको, यही ना लोग करेगा, काम नहीं देगा ना दिए काम। जी।
क्या फिर आप ऐसे सामाजिक फिल्म बनाइएगा कि जो कि मान लीजिए चले या ना चले, पर आप अपने आप में लगेगा कि हाँ हमने जो किया है अच्छा किया है, सीना तान के बोलिएगा।
सीना तान के मैं अभी बोल रहा हूँ कि मैंने एक, अभी एक फिल्म बनाया है, the power of गमछा, पहली फिल्म है हमारी, और वो पहली फिल्म का बैनर जानते हैं कौन है? अभय सिन्हा का यस्सी फिल्म।
कोई भी व्यक्ति एगो पहला फिल्म बनाता है तो बिकता नहीं है या वो डिब्बे में पैक हो जाता है। लेकिन मैं Samir Choidhary इस फिल्म का राइटर भी हूँ और इतना बेहतरीन फिल्म लिखा हूँ कि अभय सिन्हा सर फिल्म जैसी देखे ना, कहें बेटा तुरंत ही फिल्म दे दे, तीन गो फिल्म भी तू साइन कर ले। तो हमको किसी की दुआ की ज़रूरत नहीं है।
भीख की जरूरत भी नहीं है।
हाँ, आप स्टार होंगे अपने घर के लिए, और हम जहाँ से आए हैं ना, हमने एक एक महीना रिहर्सल करते हैं, उसके बाद जाके एगो नाटक करते हैं मात्र एक हज़ार के लिए।
एक चीज है, <coughs> एक चीज़ है समीर जी, आप मुखर होके बोल रहे हैं, ठीक है, khesari lal yadav जी का आपने अभी नाम लिया, ऑन कैमरा नाम लिया और आप बोल रहे हैं। हम बोलते हैं Bhojpuri को बदनाम करने में एक ऐसा नहीं है कि खेसारी जी है, और भी बहुत सारे स्टार हैं, आप उनके बारे में चर्चा क्यों नहीं करते? मान लीजिए उनकी ये थी, आपका आप हमेशा सिर्फ खेसारी खेसारी, आप और भी स्टार के बारे में बोल सकते हैं कि जितने भी लोग हैं जो भी गलत करता है हम उसके खिलाफ है, ये आप क्यों नहीं बोलते हैं?
क्या बात कर, हम तो यही कहेंगे कि सबसे पहले जो व्यक्ति अभी मार्केट में उभरा हुआ है, क्योंकि आज की डेट में कोई पुराने आदमी का नाम नहीं ले रहा। भरत शर्मा सर को हमने आज याद किया, नहीं तो वो भी अब एक किताब में भुलाते जा रहे हैं। क्यों कि ये नया नया जो चीनी चोर सिंगर आ गया ना, इन लोगों की वजह से वो किताब में भुला रहे हैं। तो अभी मार्केट में जो चल रहा है लोग वही बनना चाह रहे हैं, ट्रेंडिंग चल रहा है ना। खेसारी लाल अपने आप को ट्रेंडिंग कहते हैं ना, आप ही की ट्रेंडिंग के वजह से आज आप ये दिखा रहे हैं। पूरे बिहार को जो आप एगो लपेटा में पूरा गूंद दिए हैं। Bhojpuri के बड़े बड़े एक्टर आज हमारे समर्थन में खड़ा हो गए हैं कि जब खेसारी लाल शूटिंग पे आते हैं तो बाबू साहब कहाँ हैं, बबुआन साहब कहाँ हैं, ये सब करना बंद कर दीजिए और एक सभ्य तरीका से रहिए। और स्टेज पे जब चढ़ते हैं ना आप, तो सबसे पहले तो जय बिहार बोलना सीखिए आप लोग, क्योंकि आप बिहार से हैं। कभी नहीं मुँह से निकला आज तक कोनो कलाकार की जय बिहार, है ना। ये सब चीज़ सीखिए, पहले बिहार को आगे बढ़ाइए।
अच्छा, डर भी लगता है बोलने में कि खेसारी लाल के कुछ धमकी वगैरह कुछ इस तरह का,
कि हमार पब्लिक है ना, खेसारी लाल से बहुत बड़का है, ओकरा से माने हमार पब्लिक अगर चाह देगा तो जिस दिन वो गंदा गाना गा, गाएगा उस दिन सब यूट्यूबर सब स्ट्राइक मारना शुरू कीजिए। और पब्लिक जो है, और मैं प्रशासन से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि कहीं भी शादी विवाह में डीजे पे अगर कोई भी रिंकिया, निधिया, पुजवा का गाना बजता है तो आप सबसे पहले वो डीजे ऑपरेटर को पैंट खोल के चूतर पे मारिए दो डंडा, और
यानी माए बेटी बहन के नाम से जो गाना बजाएगा डीजे में उसको लगना चाहिए मार।
दम लगना चाहिए, मार इसलिए लगना चाहिए कि मान लीजिए अभी इनकम टैक्स के पास कोई लड़की जा रही है, कोई ओकर हाथ पकड़ लेगा तो प्रशासन तो पहले मारेगा, मारेगा ना भैया, क्योंकि तुम किसी बेटी को छेड़ रहे हो। तो ये गाना बजा के भी छेड़ना अब एगो ट्रेंड चल गया है। अब मान लीजिए टेम्पू में बैठल है, अब टेम्पू में बैठल ढोरी चटवे बजा दिया है, अब बगल में तीन गो महिला बैठल है, उसमें से कोई अगर एगो हमरा नियर हिम्मतगर आदमी रहेगा ना तो उतर के टेम्पू वाला का दू झाँपर मारेगा, कहेगा ना कि चल तोर मैया के गाना सुना दे हो, तब समझ में आएगा उसको कि क्या है असलियत।
समीर जी ने भी सही बात बोला है कि प्रशासन को भी एक्टिव रहना जरूर है। अगर इस तरह के गाने बजते हैं तो प्रशासन को भी दखल देना चाहिए और सरकार को भी दखल देना चाहिए, मगर प्रशासन और सरकार तो मुख बंधी हुई है। और एक सवाल है, और एक यूट्यूबर है Maghiya javan करके, वह भी अपने आप को बोलते हैं कि हम जो इंडस्ट्री से ना गंदगी को ख़त्म करें।
आपने अभी तक मेरा जितना वीडियो देखा है, मेरा एक दिन में वीडियो छः छः मिलियन लोग देख रहे हैं।
हम्म हम्म
हमको कोई व्यूज नहीं चाहिए, हम सत्य बोले हैं। लोग कह भी रहे हैं कि भैया आप सही बोल रहे हैं।
हम्म
अगर हम गलत बोलते तो हमारा माई बहन कितना गाली मिलता ना, हमारा कितना फ़ोन आता। एगो कोई कॉल नहीं आया है।
हम्म
और मैंने बढ़िया बात बोला है कि अगर Bhojpuri और बिहार को आगे बढ़ाना है तो दो मिनट के गाना छोड़ के बढ़िया लेवल के फिल्म कीजिए।
हम्म हम्म
आप जो मौका जवान का नाम ले रहे हैं, कोची नाम है चमन चूतिए टाइप के, ये लोग भी क्या है जो दुनिया जान रहा है, ये लोग यूट्यूब पे आया था कमाने के लिए।
हम्म हम्म कब से आप इनको जान रहे हैं?
Bhojpuri कोई कोई गाना उठा के, जब से ये दोनों पैदा हुआ होगा तब से हम जान रहे हैं कि दो गो चुतिया पैदा हो गया था धरती पे, ठीक है, ओपनली बोल रहे हैं।
हम्म हम्म
आज के डेट में ये लोग रिपोर्टर बन गया है। और कौन एकरा लाइसेंस दे दिया है रिपोर्टर का, जो जेल भी गया ना ये लोग अपनी बीबी, हम क्या बोले ये लोग के तो पूरा चिट्ठा हम देखे हुए हैं, तुनी को बतियावेगा हमरा से।
हम्म भाई ठेकेदार तो बनता है कि भाई हम Bhojpuri से गंदगी को हटाने चाह रहे हैं, ठेकेदार बने हुए हैं।
हाँ, अब मान लीजिए कि महात्मा गांधी जब कह रहे थे कि हम जाएंगे अंग्रेज के भगावे ला, तो अंग्रेज के पास बड़का बड़का बम था, तो काहे ना एगो तोप लेके चल दिए थे, काहे ला लाठी लेके चले थे? अरे गधा नियर बात नहीं करो। अगर समाज को सुधारना है ना तो पहले अपने आप को सुधारिए और बढ़िया से बोलिए। हमारे हर वीडियो में मैंने हाथ भी जोड़ा है, भले मैं कड़ा बोल रहा हूँ, कड़ा बोलने के कारण कि हम थिएटर रंगमंच से आवाज़ हमारा खुला हुआ है, हम कोई आतंकवादी है, कोई बहुत बड़ा हम बाहुबली नहीं है, बाहुबली रहते तो बिहार नहीं तिहार में रहते हम। तो हम एक कलाकार हैं और हम कला के भाव से चिल्ला के बोल रहे हैं, तो लोग अंधा बहरा का दुनिया है। आज के डेट में बोलेंगे नहीं तो सुनेगा नहीं। आप लोग भी सुनिए। और Bhojpuri अश्लील जो गाना कहीं भी शादी विवाह का लगन का समय आता है ना, तो जहाँ भी बजता है वो अश्लील गाना आप सुनना छोड़ दीजिए। कोई भी बजाता है तो तुरंत बोलिए कि हाँ भाई ललटेन वाला गाना बंद करो, क्योंकि हमारी बहन बेटी नाच रही है। अपन बहन बेटी के ललटेन पे नचा दीजिएगा आप लोग जी, इतना गिर गए हैं। तो अपने अगल बगल में बहन चाची मौसी सबको सबको हम हाथ जोड़ रहे हैं, दीदी बहन को भी, कि आप लोग भी ऐसा कहीं सुने तो तुरंत आप एक्शन लीजिए। प्रशासन है बगल में, तुरंत प्रशासन को बोलिए और प्रशासन पैंट उतार के मारेगा चार डंडा के चुत्तर लहर जाएगा, सब गावा छूट जाएगा।
लास्ट सवाल है आपसे समीर जी, आपके सामने अगर वह कलाकार होता जिसकी बेटी को गाली दिया गया तो आप उनको क्या बोलिएगा?
अभी ओकरा हम कैमरा के सामने लंगटे दौड़ा के मारते जाते हैं और सब पब्लिक देख के ताली भी बजाता, लेकिन वो सीखा कहाँ से? आपसे सीखा। कैसे सीखा?
गुरु वही है।
गुरु वही है। आज के डेट में हर छोटका सिंगर तो खेसारिए लाल बनना चाह रहा है। कौन कहता है कि हम भरत व्यास बनना चाह रहे हैं? भरत व्यास बनने के लिए माई के दूध पीना जरूरी है। आज के सिंगर सब उसे पी के आया है, है? सब आता है पाँच हज़ार रुपया में एक ऑटो ट्यून पे लगा देता है गाना, आऊँ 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 कर लेता है, सोचता है कि हम बड़का तपेश्वर चौहान के मौसा बन गए हैं। घंटा ही तू नहीं रे, कुछ है, आए औकात है तू नहीं के कुछ रे, आए। तो ऑटो ट्यून लगा के गाना बनाना तो छोड़ दो, और बनना है ना तो पहले हारमोनियम पे छः साल प्रैक्टिस करो ना, पहले राग पकड़ो, तब समझ में आवेगा कि कला गला क्या होता है और कला क्या होता है। चुतिया बना रहा है।
अच्छा, जहाँ भी खेसारी लाल बोलते हैं हम लिट्टी बेचते थे, हम स्ट्रगल करके आए हैं, तो उसके बारे में क्या आप बोल सकते हैं?
जितने लोग आपके इस मीडिया के माध्यम से वीडियो देख रहे हैं उस सब कमेंट के माध्यम से हमको बताइए कि तुम खेसारी लाल को कहाँ दिल्ली में लिट्टी चोखा बेचते देखा। हम तो नहीं सुने हैं या देखे हैं। हाँ, लेकिन हम ये देखे हैं कि हमारे दादा मौसा चचा ये ज़रूर बोलते हैं कि वो स्टेज पे ठुमका लगाता था, वो नाच करके आया है, चाहे वीरेंद्र गिरी हो चाहे तब वो जो भी आदमी सब है, वो बाबा हो, सब उसका सपोर्ट किया है। जब ऐसे ऐसे बजाता था ना तखनी से, तो लिट्टी कखनी बेचा हम तो समझ ही नहीं पा रहे। ये अपना इज्जत बच बनाने के चक्कर में ही बोलता है झूठ मूठ के कि हम लिट्टी बेचते थे तो हम गाय के दूध निकालते थे।
हम्म हम्म।
अरे ये कहने में शर्म लगता है कि हम साड़ी पहन के ठुमका लगाते थे। आज भि, भिखारी ठाकुर
कलाकार शर्म करेगा फिर वो कलाकार का है क्या?
तो शर्म करता है ना, ये सब कलाकार थोड़ी है।
गोविंदा नहीं साड़ी पहन के नाचा है, आंटी आंटी नंबर अमिताभ बच्चन नहीं नाचा है, इसमें शर्म की क्या बात है?
अरे भैया हमारे बिहार के भिखारी ठाकुर को तो दुनिया का किताब में लिखा गया है ना जी। भिखारी ठाकुर किस चीज़ से फेमस हैं? वो स्पेशलिस्ट लौंडा बनते थे वो, और लौंडा बनना भी बहुत सबके बस की बात नहीं है, ठीक है। वो बनने के बाद वो नज़ाकत, वो चाल, अरे भैया ये लोग ये लोग कभी भी रंगमंच का नाम जानता है, नाटक क्या होता है समझता है नहीं।
अपना बिहार में फेमस है लौंडा डांस।
स्टेज पे खाली दो गोला में नाच देवे से नाटक नहीं होता, दो गोला और, और रंगमंच का नाटक में आसमान जमीन का फर्क है। हम कहीं भी गलत बोल रहे होंगे ना तो हमको कमेंट के माध्यम से आप बोलिए। और एक बात और मैं बता दे रहा हूँ मीडिया के माध्यम से, हम कोई टीआरपी नहीं लेना चाहते हैं। आज मैं जिसके बारे में बोल रहा हूँ यही ना होगा कि इंडस्ट्री से हमको काम नहीं मिलेगा। हमको काम की ज़रूरत नहीं है आप लोगों के, अपना काम अपन घर में रखिए। हाँ, हमारे पास ऑलरेडी हम उतना करके बैठे हुए हैं। आप गूगल पे जाकर सर्च कीजिए Bhojpuri हीरो Samir Choidhary, अगर हम नहीं आए तो एक बाप के औलाद नहीं है हम। आप सर्च करके चेक कर लीजिए।
चलिए, हमारे साथ Samir Choidhary Bhojpuri उभरते हुए स्टार है और मगर सबसे बड़ी बात है युवा स्टार है। इनका कहना है हम बरगल फिल्म नहीं बनाएंगे, ना ही बरगल गानों का हम समर्थन करेंगे। जिस बरगल गाने से Bhojpuri समाज सभ्यता को लोग गंदी नज़र से देखते हैं और बोलते हैं अरे यार ये Bhojpuri gana सुनने के बाद तो लगता है जैसे अभी हमें कुछ दिन पहले याद आ रहा है एक बॉलीवुड स्टार था, उन्होंने बोला था अगर हम Bhojpuri के बारे में सुनते हैं तो उल्टी टाइप का होने लगता है। तो यह चीज़ भी विवाद में गया था। क्यों बोलते हैं लोग ये चीज़? क्योंकि आप ऐसा कर रहे हैं। दूसरे स्टेट में जाते हैं बिहारियों को मारा जाता है, क्यों? क्योंकि आप इस तरह का परिवेश बना के रखे हैं। तो समाज बदल रहा है। अगर Bhojpuri film को साउथ की तरह आगे बढ़ना है तो कहीं न कहीं ठोस कदम लेना पड़ेगा। Bhojpuri स्टार को भी और Bhojpuri film देखने वालों को भी ऐसे फिल्मों का समर्थन ना करें, ऐसे गानों का समर्थन ना करें और सरकार से लेके प्रशासन तक को भी इस पर पैनी नज़र बनानी पड़ेगी कि मार्केट में क्या कुछ चल रहा है। अगर वह चाहते हैं कि Bhojpuri film आगे बढ़े, अगर प्रशासन चाहेगी तो कुछ भी हो सकता है। आप लोग कमेंट करके जरूर इस वीडियो पे अपनी राय दें कि Bhojpuri का स्तर कितना गिरा है, क्या Bhojpuri भविष्य में कभी इस जन्म में क्या साउथ फिल्म के बराबर आ पाएगी। धन्यवाद।